हेलो एवरीवन, आज के हमारे इस वीडियो में हम बात करेंगे किसी की भी लेडी की लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट माइलस्टोन के बारे में, यानी कि pregnancy. Pregnancy के टाइम पे हमारे दांतों और मसूड़ों में क्या-क्या बदलाव आते हैं और उस टाइम पे ओरल हाइजीन को कैसे मेंटेन करें। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आगे आने वाले बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस की जानकारी आपको मिल सके। Pregnancy के टाइम पे हमारी बॉडी में हार्मोनल चेंजेस की वजह से बहुत सारे बदलाव आते हैं और वैसे ही बदलाव आते हैं हमारे मुंह में, यानी कि हमारे दांतों में, मसूड़ों में और जबड़े की हड्डी में। तो दोस्तों उस टाइम पे हमें ओरल हाइजीन का खास ख्याल रखने की ज़रूरत है। तो आइए जानते हैं कि उस टाइम पे क्या-क्या तकलीफें हमें सहनी पड़ सकती हैं। एक सर्वे में पाया गया है कि pregnancy के टाइम में लगभग 40% लेडीज़ के मुंह में मसूड़ों से संबंधित कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स पाई गई हैं। हार्मोनल चेंजेस की वजह से हमारे मसूड़ों में सूजन आ जाती है और सूजन आने की वजह से ब्लीडिंग टेंडेंसी बढ़ जाती है, यानी कि मसूड़ों में से खून आने की शिकायत हो जाती है। अब कई बार वो कंडीशन इस कदर बढ़ जाती है कि मसूड़े पे हल्का सा टच करने पे या खाने पे या कोई भी चीज़ मसूड़े पे टच होने पे वहाँ से ब्लीडिंग आने लग जाती है। और जिन लेडीज़ में pregnancy से पहले ही पायरिया की प्रॉब्लम थी तो उन लेडीज़ में ये प्रॉब्लम pregnancy के टाइम पे और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अपने को उस टाइम पे ब्रशिंग की तरफ खास ध्यान देना है। दिन में दो बार ब्रश तो करना ही है, उसके अलावा अपने डेंटिस्ट से प्रॉपर अपॉइंटमेंट लेके अपने मसूड़ों की क्लीनिंग करवानी है और scaling करवानी है। उसके अलावा दांतों की हड्डी भी उस टाइम पे बहुत कमज़ोर हो जाती है, उसकी वजह से दांतों में काफ़ी बार मोबिलिटी आ जाती है, मतलब दांत थोड़ा बहुत हिलना स्टार्ट हो जाते हैं। अब ये कंडीशन काफ़ी बार टेम्प्रेरी होती है, मतलब कि सिर्फ कुछ टाइम के लिए होती है और डिलीवरी के बाद ठीक हो जाती है। लेकिन बहुत बार पायरिया हो जाने की वजह से वो कंडीशन काफ़ी बार लंबे समय तक भी चल सकती है और उसकी वजह से डिलीवरी के बाद भी वो कंडीशन ठीक नहीं होती और दांत और ज़्यादा हिल जाता है। तो हमें समय रहते उस कंडीशन की साइड ध्यान देना है। उसके अलावा बहुत बार ऐसा देखा गया है कि कोई ना कोई एबनॉर्मल ग्रोथ, यानी कि मसूड़े में से एक कम से कम दो सेंटीमीटर की स्वेलिंग देखने को मिलती है, जिसको pyogenic granuloma या फिर epulis कहा जाता है। ये कंडीशन काफ़ी बार अपने आप ठीक भी हो जाती है, लेकिन बहुत बार ये ठीक नहीं हो पाती और इसमें पेन या फिर ब्लीडिंग होने के चांसेस रहते हैं, तो हमें इसको हटवाना पड़ता है और काफ़ी बार हटवाने के बाद भी ये दोबारा हो सकता है। तो दोस्तों ये कंडीशन कम से कम पाँच परसेंट प्रेगनेंसीज में देखी जाती है। तो अगर हम इसको pregnancy के टाइम पे रिमूव करवाते हैं तो ऐसी कोई परेशानी हमें नहीं होती और हम इसको इजीली रिमूव करवा सकते हैं।
उसके अलावा अगर आपकी किसी दांत में कैविटीज़ हैं या आपको दर्द महसूस हो रहा है, आपको किसी कारण से दांत को निकलवाना है या फिर आपको अपनी स्केलिंग या क्लीनिंग करवानी है, तो आप घबराइए मत। pregnancy के टाइम पे ये सब प्रोसीजर सेफ हैं और आप आराम से इनको करवा सकते हैं। पहले के ज़माने में माना जाता था कि डेंटल एक्सरे हम pregnancy के टाइम पे नहीं करवा सकते और वो हमारे होने वाले बेबी को नुकसान पहुंचाएगा। तो इस टाइम पे हम जो एक्सरेज यूज़ कर रहे हैं उनमें बहुत कम रेडिएशंस होती हैं और ईजिली ये एक्सरेज लिए जा सकते हैं। pregnancy के टाइम पे एसिडिटी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और लेडीज़ में मॉर्निंग सिकनेस होने की वजह से मॉर्निंग के टाइम पे बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग आती है। तो उसकी वजह से जो एसिड प्रोडक्शन होता है हमारे पेट में, वो हमारे दांतों पे बार बार टच होने की वजह से दांतों में ठंडा गर्म लगना या सेंसिटिविटी होने की प्रॉब्लम भी उस टाइम पे हो सकती है। तो आपको अपने एसिडिटी के लिए जो भी आपको डॉक्टर ने एंटासिड प्रिस्क्राइब किया है उसको तो नॉर्मली लेना ही है। उसके अलावा एक चम्मच बेकिंग सोडा को आप पानी में घोल के दिन में दो तीन बार कुल्ले कर सकते हैं, वो उस एसिड को न्यूट्रलाइज कर देगा और उसकी वजह से आपके दांतों पे इफेक्ट नहीं होगा। देखिए फ्रेंड्स, हम pregnancy के टाइम पे कोई भी अगर डेंटल प्रोसीजर कराते हैं, वैसे तो वो फुल टाइम पे सेफ होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा सेफेस्ट पीरियड माना जाता है Second trimester को, यानी कि फोर्थ से सिक्स्थ मंथ को। तो अगर आपको कोई दांत निकलवाना है, रूट कैनाल ट्रीटमेंट के लिए जाना है या कुछ भी जाना है, तो आप प्रेफर करें कि आप Second trimester में कराएं। उसके अलावा अगर आप फर्स्ट या थर्ड trimester में भी कराते हैं तो ऐसी कोई खास परेशानी का अनुभव आपको नहीं होता है। pregnancy के टाइम पे फूड क्रेविंग की वजह से बहुत ज़्यादा शुगरी फूड, यानी कि बहुत ज़्यादा मीठा या चिपका हुआ खाना हम लोग बहुत ज़्यादा अमाउंट में खा लेते हैं, तो उसकी वजह से हमारी डेंटल केरीज भी बढ़ जाती है, मतलब दांतों में कैविटीज़ होने की समस्या भी उस टाइम पे ज़्यादा देखी गई है। और काफ़ी बार क्या होता है कि हम अपनी डेंटल कंडीशन के साइड उस टाइम पे प्रॉपरली ध्यान नहीं दे पाते, तो वो डेंटल केरीज और कैविटीज़ और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो उस टाइम पे हमें इस साइड पे ध्यान देने की बहुत खास ज़रूरत है। बहुत सी लेडीज़ pregnancy के टाइम पे ब्रशिंग करना छोड़ देती हैं या डिलीवरी के जस्ट बाद भी एक दो महीने तक ब्रश नहीं करती, क्योंकि बहुत जगह ये माना जाता है कि अगर हम pregnancy में या डिलीवरी के बाद ब्रश करेंगे तो हमारे दांत और मसूड़े कमज़ोर हो जाएंगे। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, ये एक बहुत बड़ा मिथ है। आप pregnancy के टाइम पे और इनफैक्ट डिलीवरी के बाद भी प्रॉपर माउथ वॉश यूज़ करें, ब्रशिंग करें और अपनी ओरल हाइजीन की साइड प्रॉपर ध्यान दें। और अगर pregnancy के टाइम पे आपको किसी दांत में फिलिंग की ज़रूरत है या कोई दांत निकलवाना पड़े या फिर आरसीटी करवानी पड़े तो उसको टाइमली आप करवाएं, क्योंकि अगर ये परेशानी जस्ट डिलीवरी से पहले अगर आपको आ जाती है तो उस टाइम पे आपको ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है।
कुछ स्टडीज़ में ये पाया गया है, जिन लेडीज़ की डेंटल कंडीशन pregnancy के टाइम पे अच्छी नहीं रही, उनमें काफ़ी बार प्री मैच्योर डिलीवरी देखने को मिली है, मतलब टाइम से पहले ही उन्होंने बेबी को बर्थ दिया है और वो बेबीज़ भी लो बर्थ वेट हुए हैं, मतलब उनमें बर्थ के समय जितना वेट होना चाहिए उससे अंडर वेट बच्चे पैदा हुए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर माँ की डेंटल कंडीशन अच्छी है तो उसके होने वाले बच्चे में भी डेंटल कंडीशन अच्छी देखने को मिलेगी और उनके भी मसूड़े स्वस्थ रहेंगे, क्योंकि कई स्टडीज़ में ये भी पाया गया है कि माँ, कि माँ के मुंह में जो बैक्टीरियाज होते हैं वो किसिंग के थ्रू या बच्चों में स्पून फीडिंग, अगर हम सेम स्पून शेयर करते हैं उसके थ्रू बच्चों में ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, pregnancy के टाइम से ही हमें अपनी डेंटल कंडीशन की तरफ खास ध्यान देने की ज़रूरत है, ताकि जो होने वाला बच्चा है उसके भी ओरल ओरल कंडीशन अच्छी रहे और उसका भी मुंह स्वस्थ रहे। तो आज का हमारा वीडियो यहीं तक था। अगर आपको हमारा आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा, अच्छा लगा, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसके रिगार्डिंग और भी कोई क्वेरी है तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में हमें मैसेज कर सकते हैं। तो तब तक के लिए take care of yourself and your oral health and brush twice a day.